कर्नाटक के विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को करारी हार का सामना करना पड़ा था। इस हार के बाद भारतीय जनता पार्टी पर जहां विपक्षी पार्टियों ने निशाना साधना शुरू कर दिया था, वहीं अब संघ ने भी भारतीय जनता पार्टी को नसीहत दी है। ये नसीहत इसलिए भी बेहद महत्वपूर्ण है क्योंकि मोदी राज में पहली बार है कि जब किसी चुनाव को लेकर संघ ने सीधे तौर पर भारतीय जनता पार्टी को कोई नसीहत दी है। इस मुद्दे पर हमारे साथ बात करने के लिए कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता और राज्यसभा सांसद प्रमोद जी हैं। प्रमोद जी, rss ने जो नसीहत दी है भारतीय जनता पार्टी को, इसके क्या मायने हैं?
देखिए, राइटिंग ऑन द वॉल है। इसे सिर्फ कर्नाटक मत देखिए, कर्नाटक से पीछे हिमाचल जाइए। हिमाचल के साथ दिल्ली में जहाँ पे नगर निगम में Congress भी नहीं हिला पाई थी इनको, वो नगर निगम का चुनाव गया इनका। फिर मुद्दा क्या था? हाँ, दो बड़े मुद्दे थे। शुरुआत हुई करप्शन से, चा-, मिस्टर चालीस परसेंट, उस पर ये कोई सफाई नहीं दे पाए। इनके ही संरक्षण में बोम्मई सरकार पलती रही, वहां की BJP की सरकार। यानी जनता ने विश्वास किया हम पर और जो सच्चाई देखी वो किया। दूसरा, चूंकि वो प्रयोगशाला रही है कर्नाटक दक्षिण की भाजपा की, तो इन्होंने धर्म का जितना ज्यादा विभत्स स्वरूप अपना कर किया कि प्रधानमंत्री इस पर उतर आए कि मो-, मोहर लगाने, वोट देने के पहले, बटन दबाने के पहले बजरंगबली के बारे में। मतलब गिरावट की इंतहा, धर्म के उपयोग की पराकाष्ठा। तो मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि कर्नाटक हो या हिमाचल, मैं पूर्वोत्तर राज्यों की बात करूं, हर जगह गिरावट आई है। तो ये विश्वसनीयता भाजपा की नहीं समाप्त हुई है, ये विश्वसनीयता मोदी जी की समाप्त हुई है। तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ हर चीज पर विचार करता रहता है, सोचता रहता है। अब उसको लग रहा है कि ये मोदी, मोदी जी चलने वाले सिक्के नहीं, ये तो खोटे सिक्के साबित हो रहे हैं। तो वो इनको नसीहत देते हुए कह रहा है कि आत्मचिंतन करो, क्यों ऐसा हुआ। तो ये एक आप कह सकते हैं कि आने वाले दिनों की घंटी है, बज गई। भाजपा के अंदर, भाजपा के बाहर से तो प्रहार होते रहे मोदी जी के अंदर, पर नौ साल के कार्यकाल में पहली बार rss ने उंगली उठा दी।
जिस तरीके की बात कही है कि अकेले मोदी का फेस और हिंदुत्व का जो मुद्दा है वो कारगर नहीं हो पाएगा 2024 में, यानी कुछ और चीज़ें ऐड करनी पड़ेंगी।
बिल्कुल बिल्कुल यही कहा है कि अब मोदी प्लस भाजपा, मोदी की इमेज पर्याप्त नहीं है चुनाव जीतने के लिए। इसके लिए कुछ और करना पड़ेगा। उनकी चिंता ये है कि हिंदू, हिंदुत्व की एक नग्न तांडव करने के बाद भी हिंदू राज्यों में भाजपा हार रही है। भाई हिमाचल में तो 96-97 परसेंट हिंदू है, वहाँ हारी। यहाँ 95 परसेंट के आसपास हिंदू हैं, वहाँ हारी। तो अब इस पर विचार करना पड़ेगा कि सिर्फ हिंदुत्व पर, मोदी के चेहरे पर नहीं चलेगा। वायदों, अब उन्होंने विनम्रता बरती कि जो तुमने वायदे किए थे नौ साल तुमने बर्बाद कर दिए, और इसीलिए चिंता है नौ साल पर नौ सवाल जो हम पूछ रहे हैं कोई जवाब नहीं इनके पास। तो rss की चिंता वाजिब जायज़, और उन्होंने भविष्य पढ़ लिया है कि 2024 में मोदी के नेतृत्व में, फिर से दोहरा दूं, 2024 में मोदी के नेतृत्व में भाजपा वापस नहीं आ सकती। अब वो क्या करेंगे? क्या मोदी को हटाने का प्लान है या मोदी का रंग रोगन करने का प्लान है? अब ये तो वक्त बताएगा।
अच्छा, मोदी और अमित शाह की जोड़ी को मैनेजमेंट का मास्टर माना जाता था जो है वो, लेकिन इस जो rss का जो एडिटोरियल है उसमें मैनेजमेंट पर भी सवाल उठाए गए हैं, यानी Congress का मैनेजमेंट ज़्यादा बेहतर रहा है।
अरे उन्होंने साफ-साफ कहा है कि Congress का चुनाव प्रबंधन बेहतर रहा, यानी ये सीधा अटैक है अमित शाह जी पे, ये सीधा अटैक है मोदी जी पर। एक तरफ कह रहे हैं कि मोदी जी के चेहरे पे वोट नहीं मिला, मोदी जी के अपील पर वोट नहीं मिला, मोदी जी के धर्म के दुरुपयोग पे भी वोट नहीं मिला, दूसरी तरफ कह दिया चुनाव प्रबंधन नहीं। अरे कितने करोड़ लुटा दिए, मतलब पैसे पानी के तरह बहाए गए, वहां कमी तो थी नहीं, और उसके बाद ये हालत।
तो क्या लगता है कि जो विपक्षी एकता की बात हो रही है और ऐसे में जब संघ ने आईना दिखाया है भारतीय जनता पार्टी को, तो विपक्ष तो निश्चित तौर पर इससे उत्साहित होगा।
देखिए, विपक्ष दूसरी बात से ज्यादा उत्साहित है। जनता में आप चले जाइए, आज महंगाई, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार, भ्रष्टाचार ऊपर मुख्यमंत्री भी मत देखिए, तहसील में जाइए, आप जाइए पुलिस में, आप जाइए ब्लॉक में, आज आदमी को दुगना तिगुना रिश्वत देनी पड़ रही जब भाजपा आई थी उसके पहले से। तो ये भ्रष्टाचार से जनता बिल्कुल त्रस्त हो गई है, और भ्रष्टाचार हटाने के नाम पे ही भाजपा आई, महंगाई हटाने के नाम पे भाजपा आई, बेरोजगारी मिटाने के नाम पे आई, और उन सारे मुद्दों पे 2014 में जो स्थिति थी उससे कहीं ज्यादा भयानक स्थिति उन्होंने ला दी है। तो rss को डर लग रहा है कि अब ये सरकार बन नहीं पाएगी, तो वही प्रकटीकरण है।
अच्छा, Uttar Pradesh में कांग्रेस पार्टी अपेक्षाकृत कमज़ोर मानी जाती थी, लेकिन आज समाजवादी पार्टी के संस्थापक हैं आगरा के नेता सीपी राय, वो Congress में शामिल हुए, सीतापुर के राठौर जी वो Congress में शामिल हुए। किस तरीके का संकेत है ये?
देखिए, Uttar Pradesh में दो बातें एक साथ हो रही हैं। Congress अपनी जगह है, काफ़ी गिरावट पे पहुंच गई थी, अब मजबूत हो रही, पर वहीं आप देखें सपा बसपा में गिरावट है और तो कोई विकल्प नहीं, लोग Congress की तरफ आ रहे हैं। जहाँ तक डॉक्टर सीपी राय को मैं व्यक्तिगत रूप से जानता हूँ, ये लेखक हैं, चिंतक हैं, विचारक हैं और समाजवादी पार्टी को इन्होंने बहुत यत्न के साथ मुलायम सिंह जी के साथ मिलकर चलाया था, तो उनका जाना तो मैं मानता हूँ निसंदेह सपा के लिए एक क्षति होगी।
Congress को फायदा होगा।
देखिए, Congress तो जो भी आएगा, जो भी जुड़ेगा, Congress तो एक ऐसा स्तर पे पहुंच गई थी जहां पर उसको ऊपर आना ही है। और कर्नाटक और हिमाचल की विजय ने, और अब देखिएगा छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान Congress को एक बार फिर Uttar Pradesh में खोई हुई मान, गौरव, सम्मान वापस करेंगे।
का Uttar Pradesh कभी Congress का गढ़ हुआ करता था, ये जो नेताओं की ज्वाइनिंग का इस का सिलसिला शुरू हुआ है, क्या लगता है कि चुनाव आते आते ये तेज़ी से बढ़ेगा और Congress एक बार फिर से Uttar Pradesh में सर्वाइवल करेगी?
मुझे पूरा विश्वास है कि भाजपा का विकल्प Congress है, दूसरे दल नहीं हो सकते। तो अब जनता ने ये महसूस कर लिया है और इसीलिए अब लोग Congress की तरफ आएंगे। जो भाजपा को हटाना चाहते हैं वो Congress की तरफ आएंगे, किसी दूसरे दल में नहीं जाएंगे।
निश्चित, तो धन्यवाद। तो प्रमोद तिवारी जी का साफ तौर पर कहना है कि कर्नाटक चुनाव को लेकर के rss ने भारतीय जनता पार्टी को जो सीख दी है, जो नसीहत दी है, वो उसको आईना दिखाने वाली है और rss ने भविष्य की एक जो बात है, एक जो तस्वीर है, उसे पेश करने का काम किया है। कैमरामैन अनुराग द्विवेदी के साथ मोहम्मद मोइन, ABP Ganga, प्रयागराज।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।